हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं sudarshan prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Guru Chakachak. दोस्तों, किसी भी भाषा को सीखना एक अच्छी सोच है, क्योंकि आपके पसंद की कोई भी भाषा हो वो आपको सीखनी चाहिए। हिंदी के बाद इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है जिससे आपको न सिर्फ लिटरेट समझा जाता है बल्कि आपके जॉब प्रोफाइल को भी बेहतर बनाता है। देखिए, जब आप इंग्लिश सीख जाएंगे तो आपको नए लोगों के साथ कम्युनिकेट करने में बहुत हेल्प मिलेगी। वैसे इंग्लिश से एक बेनिफिट और भी है कि यह आपको एक अलग नज़रिए से देखने या किसी अन्य कल्चर की गहरी समझ प्राप्त करने में हेल्प करता है। ध्यान रखिए कि आपको एक डिसिप्लिन लिसनर बनने में हेल्प करता है। इसके हेल्थ बेनिफिट्स भी हैं, क्योंकि एक रिसर्च से पता चला है कि जो लोग दो या दो से अधिक भाषाएं बोलते हैं तो उनका दिमाग उम्र बढ़ने पर भी ज़्यादा एक्टिव रहता है। वैसे भी अंग्रेजी आज की दुनिया में सबसे अधिक बोली जाने वाली भाषाओं में से एक है और हमें इसे ज़रूर सीखना चाहिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिए ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जो बिजनेस प्रोफेशनल्स हैं उन लोगों के बीच इंग्लिश एक कॉमन लैंग्वेज बन गई है। अगर आपको हायर एजुकेशन चाहिए तो इंग्लिश आनी ज़रूरी है। वहीं अगर आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उस एग्ज़ाम के सिलेबस में इंग्लिश एक सब्जेक्ट ज़रूर रहता है। ज़्यादातर स्टूडेंट किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में उनकी परेशानी इंग्लिश की ही रहती है। ऐसे में आपको एक सही बुक का सिलेक्शन और गाइडेंस बहुत ज़रूरी हो जाता है। एक मोटिवेशनल लाइन आपको सुनाता हूँ, क्योंकि इंग्लिश से बहुत से स्टूडेंट को डर लगता है। ये उनके लिए, मंजिल उन्हीं को मिलती है जिनके सपनों में जान होती है, पंख से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। ठीक है, तो दोस्तों इंग्लिश कैसे सीखा जाए इसके बारे में कुछ पॉइंट्स आपको बता रहा हूं। सबसे पहले बेसिक्स की जानकारी होनी चाहिए। दोस्तों, जो स्टूडेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी में लगे हैं उनको इंग्लिश की बेसिक नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि मार्क्स ज़्यादा लाने में इंग्लिश अहम सब्जेक्ट हो जाती है। और तो और जो करेक्ट लिखना बोलना चाहते हैं उनको भी बेसिक की जानकारी होनी चाहिए। तो जानते हैं बेसिक्स में क्या है। आपको parts of speech, vocabulary, tense, direct indirect speech, active and passive voice, noun, pronoun, modals, preposition, articles etcetera के बारे में जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको इन सभी टॉपिक्स की अच्छे से जानकारी है तो आप जल्दी से इंग्लिश के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं।
दोस्तों, इंग्लिश की अच्छी नॉलेज और डेली प्रैक्टिस और एक अच्छे स्टडी मटेरियल से ही आप इंग्लिश में तेज हो सकते हैं। साथ ही आपकी रीडिंग स्किल्स बेहतर होनी चाहिए। इसके लिए आपको डेली न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए, चाहे आपको वो समझ आ रही है या नहीं। जब आप डेली पढ़ना शुरू करेंगे तो आपकी सोच बढ़ने लगेगी कि इस लाइन का मीनिंग क्या होता है, तो आप इंग्लिश से इंग्लिश बहुत जल्द समझने लगेंगे। वहीं डेली अगर आप कुछ न कुछ इंग्लिश में लिखने की कोशिश करते हैं तो आपको राइटिंग स्किल्स भी बेहतर हो जाएगी, क्योंकि गलती करते करते ही इंसान बहुत जल्द किसी भी चीज़ को सीख जाता है। फिर भी ये लैंग्वेज है, आप बहुत जल्द लिखना भी सीख जाएंगे। दोस्तों, अगर मैं बेसिक नॉलेज और कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी के लिए किस बुक से तैयारी करें तो आपको इसकी जानकारी भी होनी चाहिए। मैं आपको इंग्लिश के लिए एक बुक सजेस्ट करना चाहूँगा, ओसवाल पब्लिशर्स की a comprehensive guide on general English. ये रहा बुक। इस बुक की कई खासियत है जो मैं आपको आगे बताऊंगा। ये बुक किस किस एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है उसको पहले जान लेते हैं। सबसे पहले banking, SSC all exam, management entrance exam, law entrance exam, railway, LIC, defence entrance exam and other competitive exams. दोस्तों, इस बुक को कुछ पॉइंट्स के द्वारा डिफाइन करना चाहूँगा। इसमें तीन मेजर सेक्शंस हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, grammar, vocabulary and reading comprehension. ये एग्जाम के व्यू से बहुत ज़रूरी है। बुक में जितने भी चैप्टर से एक्सप्लेन किया गया है वो काफ़ी क्लियर और अंडरस्टैंडिंग है। बुक में जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स हैं उसे फुलफिल तरीके से कवर किया गया है। इस बुक में जितने भी प्रैक्टिस एक्सरसाइज दिए गए हैं उन सभी का आंसर की भी दिया हुआ है। यहाँ आंसर की दिए होने के कारण आपको परेशानी नहीं होगी। एग्जाम में किस तरह के क्वेश्चन आते हैं वैसा ही आपको इस बुक में देखने को मिलेगा। जब आप क्वेश्चन से फैमिलियराइज्ड होते हैं तो एग्जाम के क्वेश्चन भी आपको इजी लगने लगेंगे। इस बुक में खुद की परख के लिए आपको पांच रिवीजन टेस्ट दिया गया है। दोस्तों, इंग्लिश की तैयारी के लिए एक बात जरूर ध्यान रखिए कि आपको डेली प्रैक्टिस करनी है, रोज पढ़ना है। आपकी इंग्लिश पर पकड़ और भी मजबूत हो जाएगी। आपकी ग्रामर की नॉलेज तभी बढ़ेगी जब आपको सही और गलत में अंतर पता होगा। इसलिए हर रोज इंग्लिश का प्रैक्टिस कीजिए। इंग्लिश के प्रत्येक टॉपिक को अच्छी तरह से समझना चाहिए। क्वेश्चन को सॉल्व करने का ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। आपको इसके साथ ही प्रतिदिन न्यूज़पेपर और मैगजीन भी पढ़ना चाहिए। रोज एक नया वर्ड सीखने की आदत डालें। जो भी नया वर्ड सीखें उसे अपने सेंटेंस में लाने की कोशिश कीजिए। इसी तरीके से आप बहुत जल्द इंग्लिश बोलना और लिखना सीख जाएंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए आप हमें कमेंट कर बता सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.